This video is not made for kids.
Hello and welcome everyone. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Class 8 का material metals and non metals chapter. लेकिन उससे पहले जरा चीकू और मोटूलाल की बात सुन ली जाए। अरे आज तो मैं एग्जाम में पास हो गया, अब तो मैं हनुमान जी को चॉकलेट चढ़ाने वाला हूँ एग्जाम में पास होने की खुशी में।
<laughs> अरे मोटूलाल, तुमने सुना क्या? भूपेंद्र पास हो गया है, वो इस खुशी में भगवान को चॉकलेट चढ़ाने वाला है। हम लोग मंदिर चलते हैं उसी के साथ, जैसे ही वो आंख बंद करेगा हम लोग उसकी चॉकलेट लेकर भाग जाएंगे।
अरे बेटे चीकू और मोटूलाल, तुम दोनों रुको। पिछली बार तुम भगवान के आगे रखी हुई सारी मिठाइयाँ चुरा कर ले गए थे, इस बार तुम्हें मैं मंदिर में नहीं घुसने दूंगा। अरे पंडित जी, आप हम लोगों को गलत समझ रहे हैं। आज हम अपनी साइंस की क्लास का एक टॉपिक पढ़ने आए हैं यहाँ पर। क्या आप हमें बता सकते हो कि जो भी मंदिर के घंटे हैं, यानी कि जो बेल हैं, वो लोहे की ही क्यों बनी होती हैं, लकड़ी की क्यों नहीं बनी होती? ज़रा इस बात का जवाब दीजिए पंडित जी।
<laughs> अरे मोटूलाल, तुम कैसी बात कर रहे हो? मैं तो तुम्हें यहाँ पर चॉकलेट चुराने के लिए लेकर आया था, अब तुम यहाँ पर भी पढ़ाई वढ़ाई की बातें करने लगे।
अच्छा, अब तुम्हारे इरादे मुझे पता लग गए, भागो यहाँ से तुम दोनों।
<laughs> अब मंदिर से चॉकलेट तो मिलने से रही, लेकिन मोटूलाल यही बता दो कि आखिरकार हर मंदिर के अंदर जो भी बेल्स होती हैं यानी कि घंटियां होती हैं, वो मेटल की ही बनी होती हैं, ऐसा आखिरकार क्यों है?
अरे क्या तुमने Class 8 का materials metal and non metal chapter नहीं पढ़ा मन्नू भैया से? खुद पढ़ लो, जान जाओगे। आखिरकार मेटल्स क्या चीज़ होती हैं और Non-Metals क्या चीज़ होती हैं? हमारे आसपास जो भी Material यानी कि जो भी चीज़ प्रेजेंट है, या तो वो मेटल होगी या फिर वो नॉन मेटल होगी। अगर हम लोग मेटल्स की बात करें तो मेटल्स और Non-Metals के अंदर ये फ़र्क है कि उनके जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो अलग-अलग होती हैं। अब इन फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को अगर हमने जान लिया तो हम पता लगा सकते हैं कोई भी चीज़ मेटल की बनी हुई है या फिर नॉन मेटल की बनी हुई है। सबसे पहला पॉइंट आता है कंडक्टिविटी। ज़्यादातर metal good conductor of heat and electricity होते हैं, मतलब कि अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं और हीट प्रोड्यूस कर पाते हैं। जबकि Non-Metals जो होते हैं वो ज़्यादातर बैड कंडक्टर यानी कि poor conductor of heat and electricity होते हैं, मतलब कि ना ही आप Non-Metals को हीट कर सकते हो ना ही उनसे इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकते हो। फिर आता है डक्टिलिटी। मेटल्स जैसे कि एल्यूमिनियम और कॉपर काफ़ी ज़्यादा डक्टाइल होते हैं। अब ये डक्टाइल वर्ड का मतलब क्या है? मतलब कि इनको हम लोग वायर के अंदर बदल सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर Non-Metals क्या होते हैं? ब्रिटल होते हैं। इसी वजह से उन्हें हम लोग वायर्स के अंदर कन्वर्ट नहीं कर सकते, इसलिए हम इन्हें बोल देते हैं नॉन डक्टाइल। अब देखो डक्टिलिटी का मतलब यहाँ से आपको आसानी से समझ में आएगा कि एक कॉपर मेटल था, इसको मैंने बीट कर करके कन्वर्ट कर दिया इनटू अ कॉपर वायर। लेकिन यहाँ पर अगर मैं वुड ले लेता और वुड को इस तरीके से वायर के अंदर कन्वर्ट करने की कोशिश करता तो क्या होता कि वुड टूट जाती। फिर बात करते हैं हम लोग हार्डनेस की, ज़्यादातर जो मेटल्स हैं वो हार्ड होते हैं except sodium and potassium. Sodium और पोटेशियम इतने सॉफ्ट होते हैं कि आप उन्हें एक नाइफ से भी कट कर सकते हो। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाए which are the two metals which can be cut with the help of a knife, तो आपको लिख देना है सोडियम एंड पोटेशियम। ये वाला क्वेश्चन ज़रूर आता है। नेक्स्ट है Non-Metals की बात करते हैं। Non-Metals ज़्यादातर सॉफ्ट होते हैं। डायमंड एक ऐसी एक्सेप्शन है सारे Non-Metals के अंदर जो कि काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। डायमंड यहाँ तक कि अगर आप अर्थ के ऊपर पूछे कि वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट चीज़ क्या है, तो diamond is one of the strongest thing. लेकिन काफ़ी ज़्यादा ब्रिटल होने के कारण आप एक हैमर से डायमंड को तोड़ सकते हैं। वैसे बहुत स्ट्रांग होता है, लेकिन आप हैमर से कंटिन्यूसली हिट करोगे तो वो टूट जाएगा। फिर आता है लस्टर। ज़्यादातर जो मेटल्स हैं वो लस्ट्रस होते हैं। अब इस वर्ड लस्ट्रस का मतलब क्या है? चमकते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि आपकी मम्मी गोल्ड की ज्वेलरी या सिल्वर की ज्वेलरी पहनती हैं, ठीक है, क्योंकि वो चमकती हैं, शाइन करती हैं। जबकि Non-Metals ज़्यादातर डल होते हैं और नॉन लस्ट्रस होते हैं, आप ये बोल सकते हो। तो फिर आती है मैलेबिलिटी। मेटल्स जैसे कि सिल्वर और एल्यूमिनियम को हम लोग पतली पतली शीट्स बना सकते हैं इनकी, लेकिन यहीं पर अगर हम लोग Non-Metals के साथ ऐसा करने की कोशिश करेंगे तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं होगी। अच्छा, डक्टिलिटी को हमने डक्टिलिटी की पिक्चर देखी थी, अब मैलेबिलिटी की भी देख लेते हैं। देखो मैलेबिलिटी के अंदर क्या होता है, ये हमारा एक मेटल था, इसको हमने हिट कर करके हिट कर करके बिल्कुल पतली सी इसकी शीट बना ली, कॉइन जैसी शेप में कर दिया हमने इसे। तो ये एक काफ़ी अच्छी क्वालिटी है जो हमारे मेटल्स के पास होती है। फिर फिजिकल स्टेट की, ज़्यादातर जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड रहते हैं रूम टेम्परेचर के ऊपर, except mercury and gallium. Mercury और गैलियम रूम टेम्परेचर के ऊपर भी ऐसे लिक्विड सी फॉर्म में रहते हैं। तो आपसे अगर पूछा जाए कि which are the two metals which stay which stay which do not stay solid in room temperature, तो आप क्या बोल सकते हो, these two metals are mercury and gallium. Next है Non-Metals जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं गैस, सॉलिड और लिक्विड स्टेट के अंदर, मतलब सारी स्टेट्स के अंदर ये एग्जिस्ट करते हैं। गैसेस जैसे कि oxygen, oxygen is a non metal, जो भी चीज़ मेटल के अंदर नहीं आती उसे हम लोग नॉन मेटल बोल देते हैं। सॉलिड जैसे कि कार्बन, ठीक है, और फिर अगर आप गैस का पूछे तो गैस के अंदर भी बहुत सारे हैं। अब बारी आती है सोनरस की, यहीं पर आंसर मिलने वाला है चीकू के सवाल का। ज़्यादातर जो मेटल्स हैं वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं, इसी वजह से आपने मंदिर के बाहर ज़्यादातर इंस्ट्रूमेंट्स आपने देखे होंगे जो मंदिर के अंदर साउंड वाले होते हैं वो लोहे के या फिर किसी मेटल के बने हुए होते हैं। रीज़न यही है कि मेटल्स प्रोड्यूस साउंड, लेकिन यहाँ पर Non-Metals ऐसे होते हैं कि ये नॉन सोनरस होते हैं, ये साउंड प्रोड्यूस नहीं करते। अच्छा, मेटल्स के एग्जाम्पल क्या क्या है? Iron, copper, aluminium, calcium, magnesium. और Non-Metals के आप लिख सकते हो सल्फर, कार्बन, ऑक्सीजन, फॉस्फोरस, ठीक है। यहीं पर हमारा फिजिकली जो हम लोग पता लगा सकते हैं कि कोई चीज़ मेटल है या नॉन मेटल है, ये तरीका था। अब इसके बाद हम लोग देखने वाले हैं केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स। अच्छा, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स देख लेते हैं अच्छे से डिटेल में। मेटल्स जब भी रिएक्ट करेंगे ऑक्सीजन के साथ तो वो फॉर्म करते हैं मेटल ऑक्साइड्स को। अच्छा, इस रिएक्शन से समझते हैं हम लोग। तो यहाँ पर क्या है, Cu, और ये क्या है, O2। अब ये O है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जब Cu के साथ रिएक्ट करेगा तो हमें क्या मिलेगा, 2CuO। अच्छा, अब इसके अंदर क्या हुआ है, ये जो चीज़ फॉर्म हुई है इसे ही हम लोग बोलते हैं मेटल ऑक्साइड। अच्छा सर, ये क्या हमें इक्वेशन याद करनी पड़ेगी? बिल्कुल याद करनी पड़ेगी। आपको अगर एग्जाम्पल देना है, अ, मेटल ऑक्साइड का तो ये इक्वेशन आपको याद होनी चाहिए। फिर आते हैं यहाँ पर Al है और O है। O क्या होती है, ऑक्सीजन। Al क्या, एल्यूमिनियम। ये दोनों ने जब रिएक्शन करा, लेफ्ट हैंड साइड में हम लोग शो करते हैं कि इन दोनों को मिलाया तो इन दोनों में जब रिएक्शन हुआ तो हमें देखने को मिला कि two A, two A L two O three बना। अब ये जो two A L two O three है ये क्या है, it is a metal oxide. तो इस तरीके से मेटल्स कंबाइन होते हैं ऑक्सीजन के साथ to form metal oxides. Next हम लोग देखेंगे कि मेटल ऑक्साइड जो होती है वो इनसॉल्यूबल होती हैं वाटर के अंदर, ठीक है, मतलब कि ये वाटर के साथ मिलती नहीं है, घुलती नहीं है वाटर के अंदर। अगर मेटल ऑक्साइड सॉल्यूबल हो रही है, पानी के अंदर घुल पा रही हैं, तो वो क्या फॉर्म करेंगी, they will form alkali. Alkali का मतलब होता है जो बेसिस होते हैं जो वाटर के अंदर घुल जाते हैं उन्हें हम लोग एल्कली बोलते हैं। ये बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे, बट आपको ये पता होना चाहिए कि ज़्यादातर जो मेटल ऑक्साइड्स होती हैं ये इनसॉल्यूबल होती हैं वाटर के साथ। जैसे यहाँ पर देखो हमें इक्वेशंस भी दे रखी हैं। अच्छा, सोडियम और पोटेशियम ऐसे मेटल्स हैं जो इतना ज़्यादा विग्रसली रिएक्ट करते हैं ऑक्सीजन के साथ कि इन्हें हमें कैरोसिन के अंदर रखना पड़ता है। अगर सर हमने कैरोसिन ऑयल के अंदर इन्हें नहीं रखा सोडियम और पोटेशियम को तो क्या होगा? देखो यहाँ पर जैसे ही सोडियम और पोटेशियम को बाहर निकाला है हमने, एयर के साथ ऑक्सीजन के साथ इन्होंने रिएक्ट करके ऐसे ब्लास्ट करना शुरू कर दिया है। तो इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन होता है, इस वजह से इस तरीके से हमें कैरोसिन ऑयल के अंदर इन्हें डालकर रखना पड़ता है। तो ये आपको याद रखना है कि sodium and potassium react very vigorously with oxygen. अब इसके बाद हमारे कुछ और मेटल्स आते हैं जिनको अगर हमने एयर के अंदर ओपनली रख दिया तो thin layer of oxides form हो जाती हैं। तो जैसे कि magnesium, aluminium, zinc and lead, ये सब क्या है, इनको जैसे ही आपने हवा में थोड़ी देर के लिए खुले में रख दिया एक थिन लेयर बन जाएगी ऑक्साइड्स की। अब देखते हैं reaction of metals with water. जब भी मेटल रिएक्ट करेंगे वाटर के साथ तो हमें देखने को मिलता है produces metal oxide plus H two. H two क्या, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन को हम लोग बोलते हैं। फिर on reaction with water. तो यहाँ पर कुछ इस तरीके की दिखते हैं हमें metal oxides. If oxide is soluble they are metal hydroxide is formed. अगर ये जो ऑक्साइड है ये पानी के अंदर घुल पा रही है तो ये क्या बना लेगी, मेटल हाइड्रोक्साइड। और आपने इस मेटल ऑक्साइड को पानी के अंदर मिलाकर क्या बना दी, मेटल हाइड्रोक्साइड। बहुत सिंपल है। जो मैग्नीशियम है वो कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता, लेकिन सर क्या हो अगर हम मैग्नीशियम को स्टीम के साथ या फिर हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करवाने की कोशिश करें तो वो बिल्कुल रिएक्ट करता है। जैसे कि आप आराम से क्लास के अंदर बैठे हुए हो, अब बेटा आराम से क्लास में बैठे हो, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, लेकिन आपकी सीट के नीचे कोई आग लगा दे, क्या होगा, भागने लग जाओगे ज़ोर से। तो ऐसे ही मैग्नीशियम है, क्लास के अंदर आराम से बैठा रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे ही हमने हॉट वाटर डाला कोल्ड वाटर की जगह, वो रिएक्ट करना शुरू कर देता है। यहाँ पर और भी मेटल्स हैं जैसे कि एल्यूमिनियम, जिंक एंड आयरन, जो कि रिएक्ट नहीं करते एच टू ओ के साथ, मतलब वाटर के साथ जब वो नॉर्मल टेम्परेचर पे होता है, लेकिन जैसे ही हम उसे थोड़ा गर्म कर देते हैं, ये देखो स्टीम निकल रही है, इसके साथ ये लोग तुरंत रिएक्ट करना चालू कर देते हैं। जैसे मैंने आपको भी एग्जाम्पल दिया, क्लास में बैठे हो आराम से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा आपको, ठीक है, सीट के नीचे आग लगी वैसे ही आप भागने लगे। तो ऐसा ही इनके साथ होता है, जैसे ही हॉट वाटर आता है, स्टीम आती है, तब ये रिएक्ट करना स्टार्ट करते हैं। Reaction of metal with acids, acids के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं मेटल्स। अगर हम लोग किसी मेटल को एसिड के अंदर डाल दे तो हमें देखने को मिलता है मेटल सॉल्ट और हाइड्रोजन। तो यहाँ पर देखो हमने ये मेटल की रॉड थी, इसको एसिड के अंदर डाला, जैसे ही हमने एसिड के अंदर डाला मेटल सॉल्ट भी बनेगा और हाइड्रोजन गैस के ये बबल्स आपको जो दिख रहे हैं ये निकल रहे हैं। Reaction of non metal with acids, metal जब भी रिएक्ट करते हैं विद बेसिस तो वो प्रोड्यूस करते हैं हाइड्रोजन गैस को। लेकिन अगर हम लोग बात करें Non-Metals के रिएक्शन की विद बेसिस तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है चीज़ और इसको हम लोग थोड़ा बड़ी क्लासेस में डिटेल में समझेंगे। अब मेटल और Non-Metals के क्या-क्या यूजेस होते हैं। देखो मेटल्स और Non-Metals को बहुत जगह इस्तेमाल करा जाता है। जैसे यहाँ पर देखो कॉइन में, रिंग में, वायर बनाने के लिए, कार बनाने के लिए हम लोग मेटल्स का यूज़ करते हैं। Non-Metals की बात करें तो rubber band, match stick, book, straw, plastic spoon, wooden ruler. Sir क्या ये हम एग्जाम में लिख सकते हैं? नहीं, आपको एग्जाम में ये लैंग्वेज यूज़ करनी है। For making machinery we use metals and non metals. For making automobiles मतलब गाड़ियाँ, ट्रेन, एरोप्लेन्स, इनको बनाने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं? मेटल्स का। कुकिंग के यूटेंसिल्स और वाटर बॉटल्स को बनाने के लिए भी हम मेटल्स का यूज़ करते हैं। इंडस्ट्रियल गैजेट, सैटेलाइट्स बनाने में भी मेटल्स का यूज़ होता है। और Non-Metals के भी काफ़ी सारे यूजेस हैं। देखो Non-Metals काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं एसेंशियल होते हैं फॉर लाइफ। देखो जैसे कि हम लोग ऑक्सीजन को हम लोग बोल सकते हैं it is a non metal, तो ऑक्सीजन तो कितनी इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ के लिए ये हमें पता ही है। फिर बात करते हैं हम लोग किसकी, नेक्स्ट इज फर्टिलाइजर्स, खाद जिसे बोलते हैं हम लोग। फर्टिलाइजर्स भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे नाइट्रोजन और फॉस्फोरस को हम लोग यूज़ करते हैं। प्यूरीफाई कर सकते हैं हम लोग वाटर को with the help of non metals, chlorine का यूज़ करके। अच्छा, जो आपको चोट लग जाती है उसके ऊपर दवाई लगाई जाती है वो भी नॉन मेटल्स की ही बनी होती है। क्रैकर्स, पटाखे, ये भी तो हमारे नॉन मेटल से बनते हैं। सल्फर पाउडर जो होता है ये भरा जाता है आपके पटाखों के अंदर, तभी तो वो इतनी अच्छी आवाज़ करते हैं। टाइप्स ऑफ रिएक्शन, यहाँ पर हमें बुक के अंदर सिर्फ एक ही टाइप के रिएक्शन के बारे में पढ़ा है, वो है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इस रिएक्शन के अंदर क्या होता है, जो ज़्यादा रिएक्टिव मेटल होता है वो डिस्प्लेस कर देता है एक लेस रिएक्टिव मेटल को। सिंपल है काफ़ी, जैसे ए और बी था, ये दोनों मेटल पहले एक साथ थे, फॉर एग्जाम्पल आप ये समझिए। अब क्या हुआ कि जो सी था ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग था, तो इसने पिटाई करके बी को भगा दिया और ए और सी ये दोनों फिर बाद में एक साथ हो गए। सर बहुत ही आसान है, इसकी इक्वेशन अगर हम लोग एग्जाम्पल में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, सी यू एस ओ फोर मतलब कॉपर सल्फेट प्लस जिंक। अगर ये दोनों रिएक्ट करेंगे तो इनमें कौन स्ट्रांग होता है, जिंक स्ट्रांग होता है, तो जिंक क्या कर देता है, सी यू को भगा देता है। तो फिर फाइनली हमें क्या देखने को मिलता है, जेड एन एस ओ फोर। ठीक है, देखो एस ओ फोर वैसे का वैसा ही है, जेड एन आ गया सी यू की जगह और कॉपर बेचारा अलग हो गया। तो ये होते हैं हमारे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, जहां पर जो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेटल होता है वो लेस रिएक्टिव यानी कि थोड़े से वीक मेटल को भगा देता है। अब ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म होता है। इस चैप्टर के अगर आपको नोट्स चाहिए, सैम्पल पेपर चाहिए, मतलब कि पूरे डिटेल में जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उससे रिलेटेड आपको हेल्प चाहिए, तो सैम्पल पेपर्स बहुत काम आने वाले हैं, टेस्ट पेपर्स होते हैं। और अगर आपको शाउट आउट चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, सब्सक्राइब करो चैनल को, उसके साथ में जो ज्वाइन का बटन है उस पर क्लिक करके मेंबर बन जाओ। बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प होने वाली है इन सारी चीज़ों से। और thank you so much for watching. Like करो इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ।